Hello everyone, welcome to AzuCATion, India's most trusted education brand. So CAT 2024 ने अपने एडिट विंडो, जिसको हम लोग बोलते हैं CAT form correction window को ओपन कर दिया है, जिसमें आप अपने टेस्ट सिटी प्रेफरेंस को चेंज कर सकते हो, अपने इमेज को अपग्रेड कर सकते हो या अपलोड कर सकते हो या अपडेट कर सकते हो, एंड सिग्नेचर को भी आप अपग्रेड कर सकते हो। तो image, test city and signature को यहाँ पे एडिट हो सकता है। कैसे करना है मैं इस वीडियो में बताऊंगा, बट बाकी नॉन एडिटेबल में लाइक आपका नाम गलत हो, आपके फादर्स नेम गलत हो या आपका मदर्स नेम गलत हो या कुछ और भी छोटी मोटी एरर्स हों, तो आप उसको कैसे एडिट करते हो मैं लास्ट में बताऊंगा। पूरा वीडियो को देखना एंड तक, बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Let's move to the official site. And कभी भी आप कुछ भी वर्कआउट करना तो कैट की ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू ही मूव करना, बिकॉज बाकी वेबसाइट में फिशिंग हो सकता है। तो ये आपका कैट का वेबसाइट है जिसमें एक नया अपडेट आया हुआ है। टुडे इज द 27th का अपडेट है। Edit window for updating only, they are using the word only the photograph, signature and city preferences को आप चेंज कर सकते हो इफ रिक्वायर्ड बाय कैंडिडेट। तो मैं यहाँ पे ये बोलना चाहता हूँ कि अगर आप चेंज नहीं भी करना चाहते तो एटलीस्ट अपने फॉर्म्स को ओपन करके देख लेना कि आपके फोटोग्राफ्स अपडेटेड हैं, आपका टेस्ट सिटी प्रेफरेंसेस जो आप चाहते हो वही है, एंड आपका सिग्नेचर भी विजिबल है या नहीं। Will be available from September 27 10 AM morning से एंड September 30 5 PM तक है। Those who have submitted the application form successfully, मतलब जो सक्सेसफुली सबमिट कर चुके हैं वो कर सकते हैं, जिन्होंने फॉर्म फिल किया है सक्सेसफुली एंड पेमेंट भी उनका सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो चुका है, एंड जिनके पास दिख रहा है कि सक्सेसफुली सबमिटेड पेमेंट एप्लीकेशन हो चुका है, वही इसे एडिट कर सकते हैं। चलिए आइए हम लोग देखते हैं कैसे एडिट होगा। आपको रजिस्टर्ड कैंडिडेट लॉगिन में जाना है, यहाँ आप क्लिक करोगे, देन आपके पास आपका कैट का यूजर आईडी और पासवर्ड होगा जो आपके मेल या आपके एसएमएस पे आया होगा, इसे क्लिक करना है। देन आप अपने पासवर्ड को डालोगे एंड यहाँ पे आपका कैप्चा है, which one is Q I R in my sense U N W five. Then हमें क्या करना है, लॉगिन करना है। तो जब हम लॉगिन करेंगे तो विल हैव द कैट का application form, CAT details and application PDF. आप यहाँ से अपने पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। एप्लीकेशन डिटेल्स में आपका यहाँ पे सारा डिटेल अपडेट होगा। जो मेन चीज देखना है, क्या आपका फोटोग्राफ विजिबल है अच्छे से एंड आपका सिग्नेचर भी अच्छे से दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। ऐसा नहीं कि सिग्नेचर बहुत छोटा दिखना चाहिए। अगर सिग्नेचर बहुत छोटा है तो आप उसे अपडेट करना, फोटोग्राफ्स नॉट विजिबल है तो आप उसको अपडेट करना, या बैकग्राउंड अच्छा नहीं है तो आप उसे भी अपडेट करना, बिकॉज फोटोग्राफ और सिग्नेचर आपका चेक होगा जब आप टेस्ट सिटी में जाओगे तो। तो हम इसमें एडिट करने का कोई ऑप्शन ही नहीं दिख रहा, तो हम एडिट कैसे करें। तो यहाँ पे देखो आपके टॉप में लिखा हुआ है go to application, click on the application.
सेम इंस्ट्रक्शंस आएगा कि आपको क्रोम चाहिए, क्या क्या चाहिए, क्या डिटेल नहीं चाहिए। It will take a time based on your internet connectivity. तो मेरे लिए right now we have the 85%। और कोई भी अगर आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट कर देना या टीम के नंबर्स पे, which is again given in the link, उस पर व्हाट्सएप कर लेना। और एक बात मैं और बता देता हूँ कि इस वीडियो को बनाने में बहुत सारा मेहनत हमें लगता है, तो आपका 10 सेकंड का लाइक एंड सब्सक्राइब हमें बहुत ज़्यादा मोराल बूस्ट करता है। तो हमारे मोराल को बूस्ट करते रहो, ये हमें हेल्प करता है हर एक चीज़ को आगे बढ़ाने में। तो आपके पास जब ये ओपन होगा तो पर्सनल डिटेल्स आएंगे, academics details, work experience, program, test city और डेकोरेशन आएगा। सो पर्सनल डिटेल में जब आप नीचे बॉटम पे जाओगे तो आपको यहाँ पे अपना दिखेगा फोटोग्राफ्स और यहाँ दिखेगा सिग्नेचर। अगर आप स्कैनिंग ये जो लिखा हुआ है, अगर आप कैटेगरी में हो तो यहाँ पे कैटेगरी का ऑप्शंस नहीं दिखाएगा, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। आप ओनली फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हो। व्यू करके देखोगे आपका फोटोग्राफ दिख रहा होगा, आपका सिग्नेचर दिख रहा होगा। यहाँ पे लोग बोलते हैं कि सर ये मेरे फोटोग्राफ्स 1-2 साल के पुराने हैं, बट अगर आपका चेहरा आज भी उसी फोटोग्राफ से रिजेम्बलेंस करता है तो आप इसको यूज कर सकते हो। देन आपको नेक्स्ट करना होगा। यहाँ पे आप कुछ एक्स्ट्रा कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हो एकेडमिक्स में। अगर आपके कोई भी गलती हुई हो तो आपको कैसे चेंज करना है, क्या चेंज, अभी अगर आप कहीं भी क्लिक करोगे तो एक क्लिक लॉक है, Non-Editable है। वो कैसे होगा वो हम देखते हैं। तो इस पे आप अपने टॉप आईआईएम्स ए बी सी के किसी भी डिटेल्स को यहाँ पे एडिट नहीं कर सकते हो। हाँ, कुछ आईआईएम्स के डिटेल्स एडिट होते हैं, वो आगे मैं आपको बताऊंगा। आप नेक्स्ट जाओगे सॉफ्टवेयर एकेडमिक्स, जब आप नेक्स्ट जाते हो तो आप वर्क एक्स सेगमेंट पे आते हो। दिस इज वर्क सेगमेंट। यहाँ भी आप कुछ एडिट नहीं कर पाओगे बिकॉज ये Non-Editable है। देन हम आगे आते हैं, फिर हम नेक्स्ट जाते हैं। देन हम प्रोग्राम्स, प्रोग्राम्स को भी आप एडिट नहीं कर सकते हो कि अगर आपने कोई प्रोग्राम को मिस किया है तो आप उसको एडिट कर दो या सिलेक्ट कर दो, तो आप इसको भी एडिट नहीं कर पाओगे। आप पर्सनल डिटेल्स में अपने फोटोग्राफ और सिग्नेचर को एडिट करते हो। देन टेस्ट सिटी में हम आते हैं, तो आप डायरेक्ट जंप नहीं कर सकते हो, आपको जाना कहाँ है, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, बॉटम पे आइए एंड नेक्स्ट जाइए। यहाँ पे आप अपने टेस्ट सिटी को एडिट कर सकते हो, लाइक झारखंड, रांची। मुझे कुछ भी एडिट नहीं करना है तो मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ। फर्स्ट है झारखंड, देन हजारीबाग, धनबाद। आप कमेंट करो कि आप अगर झारखंड से हो और झारखंड में रांची आप टेस्ट सिटी प्रेफरेंस करते हो तो प्लीज़ बता देना। झारखंड, हजारीबाग, धनबाद, जमशेदपुर गया मैंने एडिट किया है। अगर आपको कुछ भी एडिट करना है फॉर द एनी सर्कमस्टांसेस आप अभी कर सकते हो 30th, उसके बाद आपको इसमें एडिट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। देन आप जाते हो और आप डिक्लेरेशन करते हो, आई प्रीव्यूड। अब यहां पे देख लेना, जब भी अगर आप है तो अभी सबमिट मत करना, आप पहले प्रीव्यू देखना, क्योंकि जब आप फॉर्म ओपन करते हो और प्रीव्यू जब ओपन करते हो तो मेनी टाइम्स आपका सिग्नेचर और आपका फोटोग्राफ्स नॉट विजिबल होता है। तो ये सिग्नेचर और फोटोग्राफ आपका नहीं दिखता है बहुत बार, तो आपको उसको दोबारा लॉग आउट करके देखना होता है।
तो हमने एडिट किया, यहाँ हमने कैप्चा पे किया, that is U N seven one K I E, और हम कैप्चा के साथ इसे सबमिट करते हैं। तो हमारा ये पूरी तरह एडिट हो गया है। दो मैंने इसमें कुछ भी एडिट नहीं किया है, फोटोग्राफ्स भी नहीं एडिट किया, मैंने सिग्नेचर भी एडिट नहीं किया। ओके, वन सबमिट आप नहीं कर सकते हो, तो आपको डबल प्रीव्यू चेक करना है तो आप प्रीव्यू चेक कर लो। देन आप देख लो कि सारी डिटेल सही है या नहीं है, एंड आपका फोटोग्राफ और सिग्नेचर सही है, क्या फर्स्ट थ्री सिटीज सही है, तो बहुत अच्छी बात है, आपने इसको एडिट कर दिया। मैं बोलूँगा कि अगर आपने एडिट किया है तो प्रिंट करके रख ही लेना, ये बहुत ज़्यादा आगे काम देगा। बहुत बार ये समटाइम्स किसी किसी कॉलेज में CAT application को भी वो बहुत बार मांगते हैं। तो हमने इसको एडिट कर दिया। नाउ आप सर मुझको ये बताओ कि यहाँ तक तो एडिट हो गई है, इस तीन चीज़ को तो मैं भी एडिट करवा रहा हूँ, मुझे पता है एडिट होता है। हम नॉन एडिटेबल चीज़ को कैसे एडिट कर सकते हैं? तो पहला सुनो आप, अगर आपके नेम में कुछ गलती हुई है, अगर आपके Father's Name में कुछ गलती हुई है, मदर्स नेम में कुछ गलती हुई है, तो आप अपने डबल आईडी कार्ड के साथ, कैट आपसे एक ही गवर्नमेंट आईडी मांगेगा, लाइक आधार कार्ड लेके जा रहे हो तो कोई दूसरा आप PAN card, apart from the PAN card, because PAN card में बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं होता है, आप वोटर आईडी या कुछ गवर्नमेंट आईडी को लेके जाना CAT टेस्ट सिटी में। आपका जिस समय भी एग्जाम होगा उससे एक घंटे पहले पहुंचना, टेस्ट सिटी सेंटर्स में वहां इन्फॉर्म करना कि मेरे नाम में गलती है, this is I have the double ID card, मेरे Father's Name में गलत है या मेरे मदर्स नेम में गलत है, मेरे पास आईडी कार्ड है, इसे एडिट करना है। टेस्ट सिटी वहां पे आपको हेल्प करता है। आप इवन आपके फोटोग्राफ्स में कुछ मिस्टेक्स हो गई हो इन फ्यूचर तो वहां आपको हेल्प की जाती है। आपसे एक डिक्लेरेशन फॉर्म को भरवाते हैं, आप अपने नाम को एडिट करवा सकते हो। उसके लिए आपको थोड़ा सा टाइम पहले जाना होगा। आप अपने Father's Name और मदर्स नेम में भी रिक्वेस्ट में एडिट करवा सकते हो, बिकॉज उनके पास बैक एंड को एडिट करने का पूरा का पूरा ऑथोरिटी होता है। ये मैंने हर एक दस साल से ऑब्जर्व की है, लोग एडिट करते हैं, करवाते हैं। क्या हम अपने जेंडर को एडिट कर सकते हैं? नहीं। क्या हम अपनी कैटेगरी को एडिट कर सकते हैं? नहीं। बट जेंडर और कैटेगरी भी आपका ये जो कैट फॉर्म में आपने एक साथ गलत भर दिया है, this is only for A B C L के लिए। बाकी जो है आपका जो जेंडर, इसको कभी मतलब ओनली फॉर द आईएम्स के लिए है ये। क्या आप अपनी कैटेगरी को एडिट कर सकते हो? नहीं। फॉर द नॉन आईएम्स, जितने भी नॉन आईएम्स हैं, चाहे वो आई एफ टी हो, आई आई टीज हो, एम डी आई हो, एस पी जेन आई एम आर में, आप सब कुछ एडिट कर सकते हो अपार्ट फ्रॉम द कैट का रजिस्ट्रेशन नंबर। तो अगर आपसे कोई भी गलती हुई है तो आप परेशान मत होइए, आप टेस्ट सिटी सेंटर्स में जाइए, अपने नेम को एडिट करवा सकते हो। कोई भी एक्स्ट्रा डिटेल अगर एडिट करनी है तो आप बाकी कॉलेज फॉर्म में उसको एडिट कर सकते हो। कैप का फॉर्म ओपन होता है, उसमें बहुत कुछ एडिट करने का ऑप्शन होता है, apart from your name, your gender, your category और कुछ एक दो एक्स्ट्रा स्मॉल डिटेल, उसको छोड़ के आप कैप सैप के फॉर्म्स में एडिट कर सकते हो। और नॉन आईएम्स एफ एम एस को भी इंक्लूड कर देते हैं या S P Jain I M R या आई आई टीज को इंक्लूड करते हैं। वहां पे मोस्ट ऑफ आप सब कुछ चेंज कर सकते हो, अपने कैटेगरी को चेंज कर सकते हो, अपने जेंडर को चेंज कर सकते हो। अगर आपसे गलती हुई, आपको बस प्रूफ करना होगा कि ये आपने क्यों चेंज किया।
क्या मिस्टेक्स थी, उसका वैलिड डॉक्यूमेंट है तो सही है। तो हर एक इन्फॉर्मेशन को मैं यहाँ पे देता रहता हूँ। लोग आपसे बस बोलते हैं कि आप फोटोग्राफ्स एडिट कर सकते हो, टेस्ट सिटी एडिट कर सकते हो और सिग्नेचर, बट टेस्ट सिटी में अगर एक घंटे आप एक्स्ट्रा जाते हो तो आप अपने बाकी कुछ को भी एडिट करते हो। लोग बोलते हैं कि आप चीज़ों को बहुत बार रिपीट करते हो, वीडियो बोरिंग हो जाती है। बीइंग अ टीचर्स मेरा होता है कि आपके दिमाग में बातें बैठ जाए कि look these are the process, हम अपने आप को एडिट कर सकते हैं। I am not an influencer ना कि मैंने बोला आप चीज़ें समझे और आगे निकल गए। मैं एक टीचर हूँ, मैं आपको बताता हूँ कि आपको कैसे पढ़ना है कैसे नहीं पढ़ना है। और अगर आप कैट को अभी भी स्टिल चाहते हो कि फोर हो, तो कैट का क्रैश को द बूट कैंप का एडमिशन ओपन हो चुका है। Thirty five hundred is the course fee, जिसमें मैं आपको बोलता हूँ क्लास में जो पढ़ा दूंगा उससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछेगा। मिलते हैं इसी दावे के साथ, कैट को क्रैक करना, एडिट विंडो को अपडेट करना, एंड कोई भी इंफॉर्मेशन हो तो यहाँ पे चैनल पे हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपका वीडियो जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सअप चैनल का लिंक है उसे ज्वाइन कर दो, वहां पे अपडेट भी जाता रहता है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then God bless you, happy learning and bye bye.
Think cat. Think AzuCATion.